हेलो दोस्तों, आज मैं आपको सेट dosa बनाना शुरू करती हूँ। दोस्तों, सेट dosa दक्षिण भारत का बहुत फ़ेमस नाश्ता है। सेट dosa खाने में बहुत अच्छा लगता है, एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट मोटे मोटे डोसे होते हैं दोस्तों ये। एकदम परफेक्ट तरीका मैं आपको बताऊँगी, आप इस वीडियो को एंड तक देखिए। दोस्तों, इसमें छोटी छोटी बारीकियाँ हैं, अगर आप उसका ध्यान रखेंगे तो आपका सेट dosa एकदम अच्छा बनेगा। आपको जैसा फ़ोटो में दिखाई दे रहा है, एकदम छेददार, बहुत सॉफ्ट सा dosa दिखाई दे रहा है। दोस्तों, आइए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए दोस्तों, दो कटोरी मुझे चावल चाहिए। ये चावल साधारण चावल हैं जो हम घर में खाने के लिए यूज़ करते हैं। इस डोसे में मात्रा का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है दोस्तों, इसीलिए आप कटोरियों के आकार का विशेष ध्यान रखें। जिस आकार में चावल लिया था दोस्तों, उसी साइज़ की मैंने कटोरी ली है और ये पोहा है जो साधारण हमारा पोहा होता है। एक चम्मच मेथी दाना है दोस्तों, आप देख सकते हैं एक चम्मच परफेक्ट मेथी दाना है। यही मेथी दाना है दोस्तों जो हमारे डोसे को फूलने में बहुत मदद करता है, इसी की वजह से हमारा dosa ठीक से बनता है। सेम चार साइज़ की दोस्तों कटोरियाँ हैं, दो कटोरी चावल और वही सेम कटोरी पोहा दोस्तों, ऐसे लगता है इसमें दो और वन का रेशियो रहता है। एक चम्मच मेथी दाना है। हमारी चारों चीज़ें तैयार है दोस्तों। अब इससे हमारा सेट dosa बनेगा। सबसे पहले पोहा मैंने एक अलग बर्तन में निकाल लिया है। इसको चावल के साथ नहीं भिगाते हैं दोस्तों, हम इसको जस्ट अभी सिर्फ धो लेंगे अच्छे से और पूरा पानी निकाल कर इसको ऐसे ही रख देंगे। आप देख सकते हैं इसमें एकदम ज़रा सा पानी है दोस्तों, इसे पूरा पानी में अभी से नहीं गलाना है। चावलों को धो के मैंने अच्छे से पानी में भिगा दिया है और मेथी दाने को भी दोस्तों हम अलग से भिगाते हैं, इसलिए अलग से भिगाते हैं कि चावल धोते वक्त कई बार हमारी मेथियां थोड़ी सी निकल जाती हैं। लगभग आठ से दस घंटे भीगने के बाद में मेथी दाना और चावल को मैंने मिक्सी में अच्छे से पीस लिया है। दोस्तों, चावल और मेथी दाना एकदम अच्छे से पिस जाएगा तो उसमें येलो कलर नहीं दिखाई देगा। आप अपने हाथों से छूकर उसको देख सकते हैं, एकदम स्मूथ बैटर रेडी करना है, बिल्कुल भी दानेदार नहीं रहना है दोस्तों। आप देख सकते हैं इस तरह एकदम स्मूथ बैटर होकर हाथों से अगर दाने आपको महसूस हो रहे हैं तो थोड़ा उसको और चला लीजिए। दोस्तों, इसको ज़्यादा पतला नहीं करते हैं, जैसे हम पोहे बनाते हैं उस तरह का इतना इसका बैटर रेडी रहता है। हम इसको बनाने के टाइम इसमें पानी मिक्स नहीं करते हैं, जैसा हमको चाहिए हम वैसा ही इसको एक बार रेडी रख लेते हैं। अब मैंने अपने ग्राइंडर में पोहे डाल दिए हैं दोस्तों। पोहों में मैंने पानी नहीं डाला, एकदम हल्का सा थोड़ा सा डाल दिया है, फिर से अगर सूखा लग रहा है। और जस्ट पाँच से दस सेकंड के लिए दोस्तों मैंने इसको मिक्सी चलाया तो इस तरह ये पेस्ट बन जाएगा। हमें इसे ज़्यादा नहीं पीसना है क्योंकि पोहा बहुत जल्दी पिस जाता है। आप देख रहे हैं कि किस तरह ये अच्छे से एकदम स्मूथ पेस्ट जैसा तैयार हो गया है। हाथों की सहायता से मिक्सी के जार से निकाल कर दोस्तों हम अपने चावल वाले बैटर में इसको डाल देंगे। दोस्तों, कभी भी चावल और पोहे को एक साथ पीसने की गलती ना करें, इन दोनों को हमेशा अलग अलग पीसा जाता है। मेथी को चाहे तो आप चावल के साथ पीस सकते हैं, लेकिन पोहों के साथ मेथी कभी भी नहीं पीसी जाती है। अब हाथों की सहायता से इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अगर आपको ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है तो अभी इसमें थोड़ा पानी मिला सकते हैं, लेकिन बनाते वक्त हमको इसमें पानी नहीं मिलाना है। आठ से दस घंटे के लिए इसको ढक के रख देंगे। इसमें अभी दोस्तों हमने नमक नहीं मिलाया है। ठंड का समय दोस्तों तो उठने में थोड़ा समय लगता है। सेट डोसे का जो बैटर होता है वो फूल कर बहुत ऊपर नहीं आता है, ये दस परसेंट ही ऊपर आता है दोस्तों, इसलिए इसकी ज़्यादा बड़ा बर्तन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
और अगर ये ऊपर नहीं आता है तो घबराइए मत, आपको ऐसा मत सोचिए कि ये नहीं फूला, ये फूल जाता है। स्वाद अनुसार दोस्तों आठ से दस घंटे बाद जब ये फूल गया, मैंने उसमें नमक मिला दिया। एक नॉन स्टिक तवा लिया है, जो अच्छे से गर्म होने के बाद में दोस्तों मैंने एक चमचे की सहायता से उस पर अपना सेट डोसा डाल दिया। इसको पतला नहीं डाला जाता है, हम इसको जैसे ही इसको डालते हैं दोस्तों ये अपने आप फैल जाता है। एकदम हल्का सा चमचे को हमें थोड़ा सा इसको फैलाना पड़ता है। अगर आपको बहुत सारा फैलाना पड़ेगा तो दोस्तों इसके छेद बंद हो जाएँगे और अच्छा नहीं बनेगा। जैसे ही दोस्तों मैंने इसे गैस पर डाला, मीडियम फ्लेम पर है, आप देखेंगे धीरे धीरे ये अपने आप ऊपर से सूखना शुरू हो जाएगा। अगर ये देखिए दोस्तों इस तरह सूख रहा है, इसका मतलब क्या है, आपका बैटर एकदम परफेक्ट बना है। अच्छे से ऊपर से सूख जाएगा दोस्तों, उसके बाद हम इसको धीरे से पलट देंगे। दोस्तों ये ऊपर से एक तरफ सूखना इस बात की निशानी है कि आपका बैटर एकदम सही है, आपके सेट डोसे एकदम सॉफ्ट और मुलायम बनने वाले हैं। आप फिर से देखिए दोस्तों, मैंने अपना बैटर डाला है, उसमें अपने आप छः दाने शुरू हो गए हैं और धीरे धीरे करके वो सूख जाएगा। लगभग एक मिनट लगता है दोस्तों इसको इस तरह सूखने में। आ, दोनों तरफ से हम इसको पका लेंगे और हमारा सेट डोसा तैयार है। दोस्तों सेट डोसे के साथ बाज़ार में तीन डोसे दिए जाते हैं, आप दो तीन चार जितनी मर्जी खाइए। इसी से दोस्तों उत्तप्पा भी बन जाता है। हम बारीक प्याज और टमाटर को काट लेंगे और जब हम डोसा अपना डालते हैं और डालने के बाद दोस्तों उसको सूखने से पहले ही उस पर हम अपने प्याज और टमाटर ऐसा इस तरह डाल देते हैं और हाथों की सहायता से थोड़ा थोड़ा दबा देते हैं। दोस्तों सेट डोसा डालने के बाद में उत्तप्पा के लिए क्या होता है, थोड़ा सा टमाटर पानी छोड़ता है, इसीलिए पर सिम पर सेकना पड़ता है। सिम पर सेकने के बाद में लगभग दो से ढाई मिनट लगता है। फिर दोस्तों ये ऊपर से थोड़ा सूख जाए और थोड़ा कड़क सा हो जाता है दूसरी तरफ, तो हम इसे पलट देते हैं। पलटने के बाद दोस्तों इसी सेट डोसे से हमारा उत्तप्पा भी तैयार हो जाता है। दोस्तों सेट डोसा खाने में बहुत टेस्टी है और बहुत ईजी सी रेसिपी है। आप थोड़ा सा ध्यान से बनाइए, आपके परफेक्ट सेट डोसा बन जाएंगे। अगर आपको दोस्तों मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। पोहे को दोस्तों भिगाने का और चावल को भिगाने का, मिक्स करने का अगर आप ध्यान देंगे तो आपके डोसे में कोई भी गलती नहीं होगी, आपका एकदम सही स्वाद बन जाएगा। दोस्तों अपना सेट डोसा एंजॉय कीजिए, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.